pacl ki taza khabaron के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे MTD news channel को और इस बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर ले ताकि दोस्तों आपको हमारी आने वाली सभी pacl ki taza khabaron की जानकारी आपके फोन पर मिल जाए।
नमस्कार साथियों, मैं एडवोकेट अमित गर्ग आज सुप्रीम कोर्ट में और यह हमारे काफ़ी रिक्वेस्ट और इन्वेस्टर्स के हक के लिए, जैसा कि हमें पता है कि एक्स डायरेक्टर pacl माननीय अनिल चौधरी जी पहले भी प्रयास किया, लेकिन जो भी हो रहा हो, क्योंकि वो डायरेक्टर थे तो हम लोग उन पर ट्रस्ट नहीं कर पाए, लेकिन आज फिर हमारे बुलावे पर, क्योंकि लोग बहुत परेशान हैं हद से ज़्यादा और कोई भी सॉल्यूशन नज़र नहीं आ रहा इस इन्वेस्टर्स के लिए, तो हमारे बुलावे पर यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, हमारी काफ़ी हेल्प करने का उन्होंने फिर से वादा किया है, क्योंकि हमें ट्रस्ट तो किसी ना किसी पर करना ही पड़ेगा। तो आइए हम सीधे बात करते हैं, रविशंकर जी, रामदेव गौतम जी सब मौजूद हैं और मैं आपके लिए सुप्रीम कोर्ट से, आप देख सकते हैं हम यहाँ सुप्रीम कोर्ट में खड़े हुए हैं और मैं उनसे आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। ये अब आप सोचिए, यदि उनके मन में जरा भी होता तो हमसे बात नहीं करते, हमारे किसी भी क्वेश्चन का जवाब नहीं देते, जैसा कि आज मैनेजमेंट पूरी तरह से बच रहा है, तो क्या इतना काफी नहीं है कि अनिल चौधरी जी पर हम ट्रस्ट कर सकें? तो चलिए आइए हम बात करते हैं उनसे। नमस्कार चौधरी जी, चौधरी साहब, सर हम आपसे सिर्फ इतना कहना चाहते हैं सर, pacl के इन्वेस्टर्स के लिए जो भी आप कर सकते हैं, जो भी सॉल्यूशन हो, किस तरह से आप हमारा साथ दे सकते हैं तन मन धन से, सर मैं आपसे ये कहना चाहूंगा।
मैं तो आप सबके साथ ही हूँ, पहले भी साथ ही था। आप कोशिश करो, जैसी जैसी कोशिश आपकी आगे बढ़ेगी मैं तो आपके साथ ही खड़ा हूँ।
जी सर, सर हम ये चाहते हैं कि इन्वेस्टर्स के लिए अभी तक किसी ने भी सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दाखिल नहीं करवा, क्या उसके लिए कोई रास्ता बताएंगे कि यहाँ से हमारी पीआईएल दाखिल हो जाए, हम लोग यहाँ सुप्रीम कोर्ट में कितनी संख्या में आ जाएं, जिससे कि हमारे ऊपर इस देश का पूरे का ध्यान दिया जाए। हाँ, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है।
अमित गर्ग जी, आप खुद एडवोकेट हैं, किसी अच्छे एडवोकेट को आप तैयार कीजिए पीआईएल फाइल करने के लिए, उसके थ्रू पीआईएल फाइल कीजिए और फिर उसके बाद देखते हैं आगे क्या हो सकता है।
तो सर इस पर पीआईएल फाइल तो हो सकती है ना?
हाँ बिल्कुल हो सकती है, पब्लिक इंटरेस्ट एट लार्ज का मामला है तो पीआईएल तो जरूर फाइल हो सकती है।
जी, तो आपने सुना कि इस पर पीआईएल भी फाइल हो जाएगी और बहुत जल्दी हम सुप्रीम कोर्ट के वकील से मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद चौधरी जी। आ, जी जी।
और इसमें एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि पीआईएल फाइल करें तो इसमें कंपनी के फेवर की चीज़ें लिखें, क्योंकि कहीं ना कहीं कंपनी ही आप लोगों को पेमेंट वापस करेगी। अगर इस गवर्नमेंट मशीनरी में पैसे फंस के रह गए, कभी किसी को कोई पैसा नहीं मिलेगा और आप लोग ब्लेम करते रहेंगे कंपनी पे और कंपनी सोचती रहेगी हम लोगों ने जिनके ऊपर भरोसा करके इतना सब कुछ कंपनी बनाई और आगे किया, वही लोग आज हमारे साथ नहीं है। तो मैं यही कहूँगा कि कंपनी के साथ खड़े रहें, कंपनी के फेवर की चीज़ें आप कीजिए। कहीं ना कहीं कंपनी अगर ज़मीन बेचेगी तो उसमें आप ही सभी लोगों का हित है। कंपनी की मैनेजमेंट के ऊपर भी भरोसा करें, मैनेजमेंट अच्छी थी, अच्छी है और आगे भी आप लोगों के फेवर के काम करती रहेगी।
तो ये थे अनिल चौधरी जी और आज हम लोग यहाँ मिलने आए इनसे और सारी वार्ता की। तो मैं ये भरोसा दिलाता हूँ कि जिस तरह से हमारे बुला-, बुलावे पर यहाँ पर आए और इन्होंने हमसे बात की, बचे नहीं, नजरें नहीं चुराई इन्वेस्टर्स के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि आगे रास्ता सुलभ होगा। और पीआईएल की, जैसा कि हम लोगों ने कहा है कि हम पीआईएल जरूर डालेंगे और सुप्रीम कोर्ट के अंदर कम से कम 1 लाख की संख्या में यहाँ लोग आएंगे इन्वेस्टर्स। तो एजेंट सभी सीनियरों से, सभी स्टेट से ये कहना चाहता हूं कि हमारा साथ दीजिए और अधिक से अधिक संख्या में जब भी हम बताएं आप सुप्रीम कोर्ट आइए। जय हिंद, जय भारत।
पल्स पीड़ित व अन्य चिटफंड कंपनियों के पूरे भारतवर्ष को मेरा नमस्कार। मैं रविशंकर गौतम, उत्तर प्रदेश, मुरादाबाद से बोल रहा हूँ। दोस्तों, मैंने एक वीडियो जारी करी थी और वो वीडियो से मुझे बहुत सुकून मिला, क्योंकि काफ़ी लोगों ने अच्छा कहा। तो मैं उनके लिए भी बधाई देना चाहता हूँ जिन्होंने मेरी वीडियो को सुना और पूरे भारतवर्ष के लोगों ने सुना, तो मैं उनके लिए भी धन्यवाद देना चाहता हूँ। दोस्तों, मैं आज जो वीडियो जारी करना चाह रहा हूँ तो उसका एक उद्देश्य है कि सबसे पहली बात तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो लोग सत्रह तारीख को मेरे यहाँ आ रहे हैं वो अपना नाम और मोबाइल नंबर जरूर भेजें। दूसरी बात, मुझे व्यवस्था भी करनी है, मुझे ये पता लग जाना चाहिए कितने लोग आ रहे हैं, क्योंकि केवल मैं ये कहना चाहता हूं कि कोई खातेदार ना आए इसमें, खातेदार की जरूरत नहीं है, केवल सीनियर रैंक के लोग आए और अपने साथी को जरूर लाएं, सीनियर को। और सबसे पहली बात मैं आपको कहना चाहता हूं <clears throat> कि जो पूरे भारतवर्ष ने मेरे को सहयोग दिया है उसके लिए भी मैं धन्यवाद का देना चाहूंगा। और मैं आप अगली बात कहना चाहता हूं मुरादाबाद के लोगों के लिए कि मुरादाबाद का जो किंग था उसका नाम था सरदार अमरजीत सिंह। तो दोस्तों, मेरी एफआईआर की कॉलम वहां से शुरू होती है, क्योंकि वो मेरा दूसरी तीसरी के बाद में वही सीनियर था और सबसे पहली बात तो उसने ही मुझे लगाया था, वही मेरे पास गया था। तो उसने पल्स के बाद में फिर किसान में गया और किसान के बाद में फिर वो मैक्स मैरी में गया और उसने पल्स की इतनी प्रॉपर्टी दबा रखी है कि बहुत प्रॉपर्टी उसके पास है। तो आज वो किसान का भी पैसा नहीं दे रहा, मैक्स मैरी का भी पैसा नहीं दे रहा और पल्स में भी घुमा गया। तो मैं सबसे पहले अमरजीत सिंह से कहना चाहता हूं कि तुम सुधरो इन गरीबों के पैसे देने के लिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि तुम्हारा जो है वो भंगू तक पहुंचे। तो लेकिन हम तुम्हें भंगू तक नहीं पहुंचने देंगे, उससे पहले हम तुम्हारे से कुछ पूछेंगे सवाल, तब भंगू तक पहुंचने देंगे। तो सबसे पहले मैं इसके खिलाफ एफआईआर कराऊंगा। और इसके कुछ चमचे हैं जो मुझे पता लग चुका है, क्योंकि उन्होंने पहले भी चमचों ने ही मुझे रोका था। मैं जब दड़ी बिछा के बैठा था तो कहते थे नहीं नहीं बहुत जल्दी पैसा मिलने जा रहा है। तो अब उनके नाम मेरे पास आ चुके हैं, उनके खिलाफ लोग मुझे बयान कर चुके हैं कि सर हम बिल्कुल तैयार हैं, अब उनके खिलाफ भी एफआईआर कराएं। तो सत्रह तारीख में जितने लोग आते हैं उनके पर विचार किया जाएगा और एफआईआर मैं नहीं कराऊंगा, वो लोग खुद कराएंगे। और उन्होंने एक वादा भी किया है कि साहब हम जब आएंगे तो बिल्कुल अपने मिजाज से ही आएंगे, हमें पैसा चाहिए क्योंकि हमारी माँ बहन को गाली बकते हैं लोग और वो छुपक के बैठे हुए हैं, उन्होंने अपने मोबाइल नंबर भी बंद कर रखे हैं। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले कहना चाहता हूं कि मुरादाबाद के सीनियरों, अगर तुम सत्रह तारीख में नहीं आए तो फिर आपका अंजाम जो नीचे के लोग कहना चाह रहे हैं वो फिर मैं सच करके दिखा दूँगा आपको। और सबसे पहली बात तो मैं भारतवर्ष के जितने सीनियर ईएम्स हैं उनके लिए भी कहना चाहता हूँ कि जैसे आपने इन गरीबों का पैसा लगवाया था इस कंपनी के अंदर, वैसे ही दिलवाने के लिए आ जाओ सामने। ऐसा ना हो कि आपके साथ जो होने जा रहा है वो कहीं और ना हो जाए, क्योंकि गवर्नमेंट की भी इसमें बहुत बड़ी सलाह है। अगर गवर्नमेंट की सलाह नहीं होती तो गवर्नमेंट आपकी बात को सुन लेती। सुप्रीम कोर्ट ने 2 फरवरी 2016 को आदेश जारी कर दिया, लेकिन हमारी संख्या में इनकी कमी रही है, क्योंकि ये दल बदलू हैं, ये मैनेजमेंट से भी मिले हुए हैं और हमसे भी मिलकर आए। तो अब मैनेजमेंट को और इन्हें हम दोनों को ही देखने जा रहे हैं और बहुत अच्छी तरीके से इसके प्रोग्राम चल रहा है। दोस्तों ये फंस चुके हैं और इनको वहाँ पहुँचाने का काम हमारा रहेगा। अब ये बच नहीं सकते। बहुत से मेरे पास जो है गजरोले से के कुछ ईएम्स हैं, उनके नाम आ चुके हैं, कुछ रामपुर के हैं वो भी मेरे पास आ चुके हैं, चंदोसी के कुछ ईएम्स हैं उसमें, चंदोसी, बहजोई और बबराला के कुछ ईएम्स हैं, कुछ अलीगढ़ के भी मेरे पास नाम आए हैं और कुछ लोग काशीपुर से मेरे नाम दे चुके हैं, उन्होंने मेरे पास डाटा भेज चुके हैं कि जी हम आएँगे भी और हम इनके खिलाफ कार्रवाई भी चाहते हैं। तो दोस्तों बिजनौर से भी कुछ लोग मेरे पास आ रहे हैं, कुछ लोग मेरठ से भी आ रहे हैं और कुछ लोग आपके जो है बाजपुर है, काशीपुर है, ये यहाँ से लोग आ रहे हैं, तो मेरे को सूचना दे रहे हैं। तो मैं उनसे हाथ जोड़ के कहना चाहता हूँ दोस्तों, आप अपने सीनियर को लेकर आए, पहले सीनियर को प्यार से समझाओ, अगर वो नहीं आता है तो फिर प्यार के बाद में तो फिर आप समझते जूता होता है, फिर जूता फेंक लो, जूता ही फेंकने का काम रहेगा इनके साथ। अब अब इनका यही पहचान बनानी है। इन्होंने मीटिंगें करी हैं अभी मेरे बीच में, दो चार लोगों ने मुझे बताया था कि मीटिंगें करी हैं इन्होंने, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने जो लड़ाई छेड़ी है वो पार करके रहूँगा और आपका एक एक पैसा भी दिला के रहूँगा, ये मेरा वादा रहेगा। मैंने पहले से भी कहा था कि आप पहले इकट्ठे हो जाओ फिर पैसा मिल जाएगा आपका, लेकिन अब जो मुद्दा उठाया है ये बहुत जबरदस्त उठाया है और ऐसा समझ लो कि हम 101% इस मुद्दे में कामयाब हो जाएँगे, ये रोक नहीं पाएँगे, जो रोकेंगे वो जेल जाएँगे। तो मेरा आपसे हाथ जोड़ के अनुरोध है कि आप मेरी बात को समझो, इसे किसी उस दायरे में मत न ले जाओ कि ये भंगू नहीं है। जो भंगू ने जो है जब आपने दबाव बना के पॉलिसियों में इधर से उधर किया कि मैक्स मेरी ले आओ, किसान ले आओ और बीटेल से ले आओ, सबको बुला के लाकर रख दिया, लेकिन अब जो पॉलिसी आएगी वो सिर्फ तुम्हारे खिलाफ आएगी और मैनेजमेंट के खिलाफ आएगी, जो बाहर सो रहे हैं उनके खिलाफ आएगी। तो मैं सभी लोगों से अनुरोध करना चाहता हूँ, जो लोग मुरादाबाद आ रहे हैं उनके लिए मैं एड्रेस समझाना चाहता हूँ कि वो रोडवेज पे उतरें या स्टेशन पे उतरें, वहाँ से कहें कि मुझे मझोली जाना है और मझोली पे जैसे उतरेंगे वहीं आपको एक रिक्शे वाला मिलेगा, ई रिक्शे वाला, उससे कहना कि मुझे राहुल पेप्सी के गोदाम पे जाना है, तो मेरा उसी गोदाम के ठीक सामने ही अपना निवास स्थान है, वहाँ पहुंचे और सुबह दस बजे, क्योंकि हम लोग ये चाहते हैं कि आप लोग बाहर से आ रहे हैं तो लोगों को ज्यादा दिक्कत नहीं आए और हम एक दो तीन घंटे में मीटिंग खत्म करके फिर आपको भेज देंगे सम्मान के साथ। तो मैं अभी आपसे कहना चाहता हूं कि जो लोग भी पूरे भारतवर्ष में अगर इस मिशन को चलाते हैं, और पूरे भारतवर्ष में कहना चाहता हूं कि अगर उन्हें मेरी जरूरत है तो मेरे को बुलाएं और मैं आऊंगा उनके पास और वहां उस क्षेत्र में मीटिंग करूंगा। अगर कोई ईएम साहब से कुछ कहना चाहता है तो उस ईएम का मेरे पास नाम भेजो, मैं सीधा प्रधानमंत्री कार्यालय से जाके उसकी एफआईआर कराने का काम मेरा रहेगा। तो मैं सभी लोगों को पूर्ण हाथ जोड़ के, जितने ईएम्स सीनियर ईएम्स हैं, मैं एक बार हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि एक बार इस मेहनत को कर लो ताकि इन गरीबों की आपके पास हाय ना पड़े, इन गरीबों का पैसा मिल जाए, क्योंकि गवर्नमेंट जब तक पैसा नहीं देगी जब तक हम एक नहीं होंगे। तो एक का रास्ता फिर यही है कि आप लोगों ने रोका है, अब हम आपको ही आगे बढ़ा के लेके आएंगे, और आप अगर नहीं आते हो तो फिर हम भंगू की जगह तुम्हें बैठा के फिर हम लड़ाई लड़ेंगे, क्योंकि जब चले जाएंगे सौ दो सौ लोग जेल में तो फिर लड़ाई शुरू सही हो जाएगी। सभी के लिए नमस्कार करना चाहूंगा, धन्यवाद देना चाहता हूं, पूरे भारत के लिए हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूं, इस मिशन को, इस वीडियो को इतनी वायरल करो ताकि लोगों के कानों तक आवाज पहुंचे कि हमारे बीच में कोई मिशन तैयार हो चुका है और हम उस मिशन पे कामयाब होते हैं तो हमें सबको पैसा वापस मिल जाएगा। सभी के लिए धन्यवाद, सभी को नमस्कार।